हलो दोस्तो मैं डॉक्टर उम्रगर्देश्मुक आज हम बात करेंगे बच्चों में होने वाले डाइरिया के बारे में डाइरिया जैसे की काफी कॉमन प्रब्लम है खास करके पास साल से कम उम्रगी जो बच्चे है उनमें देखा जाता है जुसके कारण हमको डाइरिया होता है डाइरिया और डीसेंक्री में भी थोड़ा सा फरक है जैसे कि decentry मतलब जब loose motions में या latrin में blood दिखता है या mucus दिखता है तब अब उसको decentry बोल सकते है और अगर blood नहीं है तो उसको हम simple diarrhea कहेंगे diarrhea का जो WG का definition है उसके हिसाब से बच्चे में अगर दिन में तीन बार 24 गंटे में तीन बार है उससे ज्यादा बार latrin होती है जो पतली रहती है मतलब जो consistency है वो watery या lose रहती है तो उसको हम diarrhea बोलते है consistency is more important than the frequency मतलब बच्चे चार बार भी latrin करेगा कभी कभी लेकिन अगर consistency उसके normal है तो उसको हम diarrhea नहीं बोलेंगी लेकिन अगर दो बार भी करेगा मतलब अगर तीन बार या चार बार करेगा और consistency काफी watery रहेगी तो उसको हम diarrhea बोलेंगे तो जब भी बच्चों को diarrhea के लक्षन दिखते है जैसे lose motion सोना, ulty, बुखाराना तो हमको क्या करना है हमको सबसे पहले उसको ORS पिलाना चालो कर देना है ORS आपको medical shop से मिल जाएगा उसमें दो प्रकार के sachet आते हैं एक adult का sachet रहता है 21 gram का उसको आपको एक लिटर पानी में डाल के दिन बर थोड़ा-थोड़ा पिला सकते हो आप और लेकिन बच्चों में जो है वो 4.2 gram का एक sachet आता है जिसको आप एक glass पानी मतलब 200 ml पानी 200 ml water में डाल के आप उसको पिला सकते हो वायरस आपको उबाल के थंडा की हो जो पानी रहता है उसमें ही डाल के बनाना है और बच्चे को हर 15-20 minute में एक एक चमच देना है अगर लेने के बाद बच्चे उल्टी करता है तो आपको आदा गंटा रूप जाना है और आदे गंट करता है साथ में ही डायरिया में जो इलेक्टोलाइट बाहर जाते है जिसे पोटेशियम सोडियम उसको भी रिप्लेस करता है और ग्लुकोस भी मिलता है तो बच्चे में एनर्जी बनी रहती है वीकनेस नहीं आता है अगर और वायरस नहीं पियेगा बच्चा और डायरिया मतलब जैसे lose motion और omitting उसको चालो रहेगी तो बच्चा काफी सूस्त और weak हो जाएगा ORS अगर बच्चे tolerate नहीं कर रहा है या पिर नहीं पी रहा है तो आप उसको घर पे बना के नमक शकर का पानी पिला सकते हो एक ग्लास पानी में एक चमर शकर चुटकी पर नमक या आपको गोल बना के पिला रहा है पानी आप उबाल के थंड़ा की हो यूज करना और अगर बच्चा हो भी ने लिता है तो आप निम्बू शर्बत भी पिला सकते हो पानी पिलाना बहुत ज़रूरी है और जो पोटेशियम का में लॉस होता है डाइरियल जो स्टूल्स रहते है उसमें पोटेशियम रिप्लेस करने के लिए आपको बच्चों को केला खिलाना है खास करके एक साल के जगर ऊपर बच्चा है तो उसको आप केला हैथ से स्मैश करके खिला सकते हो प्यले में इनरजी मिलें बच्चों को पोटेशियम का भी रिप्लेस्मेंट हो जाएगा क्योंकि केले में मतलब बनाना जो रहता है उसमें पोटेशियम काफी तो आपको डॉक्टर की सला से उल्डी की दवा, लुज मोशन की दवा, यह सब चालो करना है, दूसरी बात है, बच्चा अगर युरिन आओपूट अगर बच्चे का कम है, पर एकजामबल अगर जो हमेशा बच्चा युरिन करता है, उसे काफी कम मातरा में कर रहा है, पिछ पिलाना पड़ेगा या फिर डॉक्टर आपको कुछ आई फ्लूइड या सलाइन लगाने की एक सला दे सकते हैं अगर बच्चा कंटिनियूस उल्टी कर रहा है बच्चे को काफी तेज बुखा रहा है बच्चा सुस्त है और कुछ पचा नहीं रहा कुछ भी खाया तो निका फिर डी तो डात नहीं रहे हैं तो बच्चा फिर यसे उसमें से दाथ बाहर आना चालो होते हैं तो मसुड़े दर्द देते हैं मसुड़ों को थोड़ा comfortable feel करने के लिए बच्चा कुछ भी हाथ में जो अगर खिलो ना लगा या कुछ भी उसके हाथ में लगा तो चबाने की कुशिश करता है तो ऐसे जो hand to mouth activity बच्चे की काफी बढ़ जाती है जब उसके muscle होना चालो होते हैं उसमें से दाथ निकलना चालो होते हैं तो इसके करन कोई भी चीज जो बच्चा मूँ में डालेगा उसके जो जनतु रहते हैं पेट में जाते हैं और उसके करन बच्चे को lose motion लगता है तो उसका treatment कोई अलग नहीं है treatment यही रहेगा जो एक normal bacterial diarrhea का रहता है तो यह हो गया डाइरिया के बारे में आप चाहें तो आपकी कुछ सवाल अगर होंगी तो हमें comment section में पूछ सकते हैं